Rupesh hatyakand की जांच CBI से कराने की मांग को लेकर गुरुवार को Bihar के एक दर्जन से अधिक पूर्व मंत्री एवं पूर्व विधायक महामहिम राज्यपाल से मिलेंगे।
Rupesh hatyakand मामले में खुलासा हो गया है। कहा जा रहा है कि रोड रेज में रुपेश सिंह की हत्या हुई। patna के एसएसपी उपेंद्र शर्मा की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इसका खुलासा किया गया। तो इस खुलासे पर परिवार ने ही आपत्ति दर्ज करा दी है। परिवार के लोगों का कहना है कि किसी के दबाव में रुपेश सिंह हत्याकांड मामले पर पर्दा डाला जा रहा है और एक अलग ही कहानी सुनाई या बताई जा रही है। विपक्ष पहले से ही हमलावर है इस पूरे खुलासे के बाद में, तो अब पूर्व मंत्री अजीत शर्मा ने बयान जारी करके कह दिया है कि वो राज्यपाल के साथ जो है वो मुलाकात करेंगे और मुलाकात में वो इस पूरे मामले की CBI जांच की मांग करेंगे। पहले क्या कुछ कहा है अजीत शर्मा ने, ये सुनिए।
Rupesh hatyakand की जांच CBI से कराने की मांग को लेकर गुरुवार को Bihar के एक दर्जन से अधिक पूर्व मंत्री एवं पूर्व विधायक महामहिम राज्यपाल से मिलेंगे। राज्यपाल महोदय के द्वारा कल 11 बजे का समय निर्धारित किया गया है। ये सारे के सारे लोग बरमर्सी समाज के लोग हैं और चूंकि रुपेश हमारे समाज के बड़ा ही उभरते हुए एक सामाजिक कार्यकर्ता, कुशल प्रशासक थे, उनके निधन से पूरा Bihar का बरमर्सी समाज काफी मर्माहत है और CBI से जांच हो, उनके परिवार को सुरक्षा मिले, उनके परिवार का भरण पोषण के लिए उनके परिजन को नौकरी मिले, इन सारी बातों को लेकर कल हम लोग 11 बजे महामहिम राज्यपाल महोदय से मिलेंगे और उन्हें एक ज्ञापन सौंपेंगे।
आपको बता दें कि जब से रुपेश सिंह की हत्या हुई उसके बाद से लगातार patna पुलिस पर लगातार सवालिया निशान खड़े होते रहे। Bihar के मुख्यमंत्री के सुशासन पर सवाल खड़ा किया जाता रहा। इन तमाम खबरों के बीच में अब तस्वीर सामने आई है जब patna के एसएसपी उपेंद्र शर्मा की तरफ से आज दोपहर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस बात का खुलासा किया गया कि रुपेश सिंह की हत्या किन कारणों से और किसने की थी। तमाम तरह के दलील दी गई, तमाम तरह के बात रखी गई। इन तमाम चीज़ों से परिवार ने ऐतराज जता दिया है। तो दूसरी तरफ विपक्ष में शामिल आरजेडी और कांग्रेस ने भी सवालिया निशान खड़े कर दिए हैं। उन लोगों का ये कहना है कि जिस तरीके से इस मामले को उल्टा जा रहा है उससे ये साफ जाहिर हो रहा है कि किसी बड़े व्यक्ति को, रसूखदार को बचाने के लिए इस तरीके की कहानी को प्लांट किया गया है। इन तमाम खबरों के बीच में अजीत शर्मा जो कि पूर्व मंत्री रह चुके हैं, उनका कहना है कि भूमिहार समाज से आने वाले कई जो विधायक हैं, जो पूर्व विधायक हैं, माननीय रह चुके हैं या हैं वर्तमान में, उन तमाम लोगों को लेकर के महामहिम राज्यपाल Phagu Chauhan से मुलाकात की जाएगी और मुलाकात के बाद इस पूरे मामले पर CBI जांच की जो है वो मांग की जाएगी, क्योंकि अगर CBI जांच नहीं होगी तो सच कभी भी रुपेश हत्याकांड में सामने नहीं आ पाएगा। इन तमाम खबरों के बीच में आपको छोड़ जाते हैं उन दो बयानों के साथ कि किस तरीके से आरजेडी और कांग्रेस ने खड़ा किया है, जिसमें patna एसएसपी ने इस बात की के बारे में कहा है कि रोड रेज की वजह से रुपेश सिंह की हत्या 2 महीने पहले के एक विवाद में घात लगा करके उनकी रेकी करने वाले एक व्यक्ति ने अपने 3 अन्य सहयोगियों के साथ मिलकर कर दी थी।
देखिए, जो एसएसपी patna ने जांच का जो फलाफल सामने दिया है, उससे रुपेश के परिजन भी खुश नहीं हैं। मेरा मत साफ है कि सरकार ने कहीं न कहीं इस हत्याकांड को अलग रूप देना चाह रही है और इस कारण बस कभी निविदा आमंत्रित करती है तो कभी इशारा कहीं और जा कर के इंगित करती है। लोजपा कार्यालय के सामने किसने किसको रेज किया, यह हत्या का कारण बन सकता है या नहीं बन सकता है, यह तो आने वाला कल नहीं पता चलेगा। लेकिन एसएसपी patna ने जो खुलासे किए हैं, कहीं न कहीं किसी के गले से उतर नहीं रहा है।
उनके परिजनों को भी सर जो है इस बात से उनका कहना है CBI जांच।
देखिए, इस पूरे पूरे मामले में पूरे तौर पर उच्च कोटि के लोग कहीं न कहीं इस कंस्पिरेसी के हिस्सा में हैं, इसलिए इससे पर्दा हटाने के लिए, इससे अलग दिशा देने के लिए ये पूरी तौर पर तंत्र उसी दिशा में काम कर रही है।
उम्मीद है कि देर से ही सही शायद पुलिस असली अपराधी तक पहुंच गई होगी। अगर पहुंच गई है तो उसका खुलासा हो और उसके साथ साथ उनके परिजनों, उनकी धर्मपत्नी, उनके पिता और उनकी पुत्री का भी ओपिनियन जानना जरूरी है कि क्या यह जांच से वो संतुष्ट है या नहीं, या पुनः उन्हें CBI जांच की मांग जो पहले कर रही थी या उनके परिजन कर रहे थे वो मांग आज भी जायज है। तो इसीलिए हम आग्रह करेंगे कि इस उद्भेदन के बाद सरकार को उनके परिजनों की ओपिनियन सार्वजनिक करना चाहिए।
रोड रेंज में हत्या का मामला सामने आ रहा है। पुलिस ये दावा कर रही है कि रोड रेंज में हत्या हुई है और जो शूटर हैं, जो मुख्य आरोपी हैं, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है।
पुलिस के अपने मामले हो सकते हैं, लेकिन जिस प्रकार से लगातार अखबारों में उस हत्या के बारे में विवरण किया जा रहा था, उससे स्पष्ट है कि रोड रेज है या नहीं है, लेकिन कोई अपराधी पेशेवर जरूर है। क्या वो अपराधी पेशेवर इनके गिरफ्त में आया? वो अपराधी पेशेवर किनके द्वारा भेजा गया था? तो सभी बिंदुओं पर उनका खुलासा ही नहीं, उनके परिवार की सहमति भी आवश्यक है।
क्या लगता है कि जिस तरह से अभी रोड रेंज का मामला को लेकर patna पुलिस rupesh hatyakand का जल्दीबाजी में उद्भेदन कर रही है, उसमें कहीं ना कहीं लिपापोती भी है?
पुलिस को अभी भी आग्रह करेंगे कि वो जल्दबाजी जरूर करें, लेकिन दबाव में न रहें।
दबाव में कभी कभी बड़ी मछली छूट जाती है, जिसके वजह से अपराध बढ़ते रहता है। जिसे शराबबंदी में देख रहे हैं कि छोटे छोटे शराब व्यापारी पकड़े जाते हैं, सप्लायर पकड़े जाते हैं, बड़े व्यापारी आज तक जेल नहीं जा पाते हैं। इससे है कि पुलिस से आज भी उम्मीद है। मैंने पहले भी कहा था कि bihar पुलिस पे हमें गर्व है। पुलिस सरकार के दबाव में न आके निष्पक्षता से जांच कर असली अपराधी तक पहुंचने का प्रयास करे और जो उद्भेदन कर रहे हैं उसके बाद रुपेश जी के परिजनों का ओपिनियन लेकर वो भी सार्वजनिक करें कि वो इस जांच से खुश हैं या नहीं।